नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने आकाशवाणी पर अपने मासिक रेडियो कार्यक्रम मन की बात की सड़सठवीं कड़ी में लोगों से रविवार को एक बार फिर बात की। पीएम मोदी ने संकट और इससे बचने के उपाय के बारे में एक बार फिर लोगों को जागरूक किया। उन्होंने कहा, वायरस का खतरा अभी टला नहीं है और अब भी वह उतना ही घातक है जितना शुरुआत के दिनों में था। उन्होंने लोगों से पूरी सावधानी बरतने की अपील की। वायरस संक्रमण से बचने के लिए लोगों से चेहरे पर मास्क लगाने या गमछे का उपयोग करने, दो गज की दूरी का पालन करने, लगातार हाथ धोने, कहीं पर भी थूकने की आदत से तौबा करने के साथ साथ साफ सफाई पर पूरा ध्यान रखने की अपील की। झारखंड मौसम विभाग के अनुसार झारखंड में 28 और 29 जुलाई को भारी बारिश की चेतावनी दी गई है। विभाग के अनुसार इन दो दिनों में मानसून की सक्रियता बढ़ सकती है। आपको बता दें कि अभी राज्य में सामान्य मानसून है, कहीं बारिश हो रही है तो कहीं नहीं हो रही। झारखंड में 30 जुलाई के बाद मानसून एक बार फिर कमजोर पड़ सकती है। झारखंड के matric state topper Manish Kumar को शिक्षा मंत्री ने कार देने की बात कही, पर मनीष के पिता ने, जो पेशे से किसान हैं, शिक्षा मंत्री से कार के बदले बेटे की आगे की पढ़ाई का खर्च उठाने की मांग की है। आपको बताते चले कि मंत्री ने स्टेट टॉपर को कार देने की घोषणा की थी, लेकिन मनीष के पिता को यह बात भली भांति पता है कि वह एक किसान के बेटे को आगे पढ़ने के लिए कार की नहीं बल्कि गाइडलाइन और पैसे की ज़रूरत है। इसलिए उन्होंने अपने बेटे के भविष्य के लिए शिक्षा मंत्री जी से कार के बदले उनकी पढ़ाई की जिम्मा उठाने को बात कही।
झारखंड में आज पाँच सौ सैंतालीस नए संक्रमितों की पुष्टि हुई, जो पूर्वी सिंहभूम से 124, रांची छियानवे, कोडरमा अंठावन, गुमला अड़तीस, पश्चिमी सिंहभूम तेरह, हजारीबाग तैंतीस, लातेहार उनतीस, चतरा अट्ठाईस, गढ़वा सत्रह, साहेबगंज सोलह, गिरिडीह चौदह, dumka बारह, सरायकेला पंद्रह, गोड्डा नौ, सिमडेगा छः, रामगढ़ छः, palamu पाँच, जामताड़ा पाँच, पाकुड़ चार, लातेहार तीन, खूंटी चार, धनबाद दो, बोकारो एक, देवघर से एक हैं। झारखंड में कुल संक्रमितों की संख्या आठ हज़ार चार सौ संतावन है, जबकि तीन हज़ार सात सौ चार लोग स्वस्थ हुए और नवासी की मृत्यु हो गई। भारत में कुल संक्रमितों की संख्या चौदह लाख छत्तीस हज़ार उन्नीस है, जबकि नौ लाख अठारह हज़ार सात सौ पैंतीस लोग स्वस्थ हुए और बत्तीस हज़ार आठ सौ दस की मृत्यु हो गई।
मैट्रिक पास विद्यार्थियों को 28 से मिलेंगे प्रमाण पत्र। मैट्रिक व इंटर परीक्षा 2020 के परीक्षार्थियों के प्रमाण पत्र वितरण की तिथि घोषित कर दी गई है। प्रमाण पत्र 28 जुलाई से जिला शिक्षा पदाधिकारी कार्यालय से प्राप्त कर सकते हैं। वहीं इंटर के प्रमाण पत्र का वितरण 5 अगस्त से किया जाएगा। स्कूल कॉलेज डीईओ कार्यालय से प्रमाण पत्र प्राप्त कर सकते हैं। विद्यार्थी को स्कूल कॉलेज के स्तर से प्रमाण पत्र उपलब्ध कराया जाएगा।
जे टेट 2016 सफल अभ्यर्थियों को नियुक्ति करे सरकार। झारखंड शिक्षक पात्रता परीक्षा 2016 में सफल विद्यार्थियों की नियुक्ति को लेकर विधायक प्रदीप यादव ने मुख्यमंत्री को पत्र लिखा है। उन्होंने मुख्यमंत्री से नियुक्ति प्रक्रिया शुरू करने का आग्रह किया। श्री यादव ने पत्र में कहा कि 2016 की शिक्षक पात्रता परीक्षा में लगभग पचास हजार अभ्यर्थी सफल हुए हैं, पर अब तक एक भी विद्यार्थी प्रक्रिया में सम्मिलित होने का अवसर नहीं मिला है। ऐसे में अभ्यर्थियों की नियुक्ति की उम्र समाप्त हो रही है। रांची में पॉजिटिव सब इंस्पेक्टर की मौत, अब तक 477 पुलिसकर्मी संक्रमित। पुलिसकर्मियों में बढ़ रहे संक्रमण के बीच रविवार को राज्य में पहले पुलिसकर्मी की मौत हो गई है। मृतक पुलिसकर्मी टाटी सिलवे स्थित जैप टू में पोस्टेड था। आपको बता दें कि पुलिसकर्मी के मौत के बाद जैप टू को तत्काल सील कर दिया गया है। वहां के पुलिसकर्मियों को फिलहाल होम क्वारंटाइन रहने का निर्देश दिया गया है। वहीं आपको बताते चले कि शुक्रवार तक राज्य में कुल 477 पुलिस पदाधिकारी व कर्मी पॉजिटिव भी पाए गए हैं। मन की बात में झारखंड को लेकर बोले पीएम मोदी। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने अपने मन की बात कार्यक्रम में आत्मनिर्भर भारत की चर्चा करते हुए झारखंड का जिक्र किया। इस दौरान उन्होंने कहा कि झारखंड में 30 से ज़्यादा समूह लेमन ग्रास की खेती कर रहे हैं और लोगों के बीच इसे बढ़ावा भी दे रहे हैं। इतना ही नहीं, वे लेमन ग्रास के तेल से कमाई भी कर रहे हैं। झारखंड के नया डीजीपी के लिए सरकार ने यूपीएससी को भेजे पाँच नाम। झारखंड को बहुत जल्द फुल टाइम महानिदेशक मिल जाएगा। hemant Soren ने पाँच अधिकारियों की सूची यूपीएससी को भेज दी है। वर्तमान कार्यकारी पुलिस महानिदेशक MV Rao, S N Pradhan, K N Chaubey, Neeraj Singh और अजय कुमार सिंह के नाम यूपीएससी को मंजूरी के लिए भेजा गया है। आपको बता दें कि एमवी राव को कार्यकारी पुलिस महानिदेशक बनाए जाने से पहले के एन चौबे प्रदेश के पुलिस महानिदेशक थे। झारखंडी लड़की की कहानी 4 अगस्त से डीडी किसान पर। निर्माता निदेशक लाल विजय नाथ शाहदेव द्वारा निर्मित टीवी सीरियल पारो एक नई सुबह 4 अगस्त से डीडी किसान पर प्रसारित होगा। सीरियल रोजाना रात 8 बजे प्रसारित होगा। आपको बता दें कि निर्माता लाल विजय नाथ शाहदेव ने बताया कि पारो एक नई सुबह की कहानी झारखंडी लड़की के ऊपर आधारित है, जो झारखंड से राजस्थान पढ़ाई करने के लिए जाती है। कहानी में राजस्थान से जुड़े ज्वलंत मुद्दे को दिखाने की कोशिश की गई है। गुमला शहर में 31 जुलाई तक सेल्फ लॉकडाउन। गुमला शहर में बढ़ते संक्रमण को देखते हुए चैम्बर ऑफ कॉमर्स के सेल्फ लॉकडाउन के फैसले को गुमला के सभी व्यापारियों का भारी समर्थन मिला है। रविवार को पूरे शहर में सेल्फ लॉकडाउन के तहत बंदी रहा। व्यापारियों ने कहा कि 31 जुलाई तक वे अपने प्रतिष्ठान को बंद रखेंगे।
झारखंड में अपराधियों, उग्रवादियों ने मचा रखा है तांडव, दीपक प्रकाश। झारखंड प्रदेश भाजपा के अध्यक्ष और राज्यसभा सांसद दीपक प्रकाश ने कहा कि झारखंड में अपराधियों, उग्रवादियों ने तांडव मचा रखा है, हर दिन हत्याएँ हो रही है। उन्होंने कहा कि भाजपा ने hemant Soren सरकार की तानाशाही के विरोध का शंखनाद कर दिया है। उन्होंने कहा कि राज्य में आम आदमी पस्त और सरकार मस्त है। श्री प्रकाश ने झारखंड मुक्ति मोर्चा की अगुवाई वाली सरकार को जन विरोधी, महिला विरोधी, आदिवासी विरोधी, गरीब विरोधी और झारखंड विरोधी सरकार करार दिया है। झारखंड के सभी जिलों में गरीब कल्याण रोजगार अभियान की शुरुआत होगी। झारखंड के सभी जिलों में गरीब कल्याण रोजगार अभियान की शुरुआत होगी। इसमें प्रवासी मजदूरों का चयन कर उन्हें प्रशिक्षित कर दिया जाएगा और रोजगार उपलब्ध करवाया जाएगा। राज्य सरकार इसकी तैयारी शुरू कर दी है। इसके लिए मुख्य सचिव ने झारखंड कौशल विकास मिशन सोसाइटी को कार्रवाई का निर्देश भी दिया है। आपको बता दें कि गरीब कल्याण रोजगार अभियान केंद्र सरकार की योजना है और झारखंड के गोड्डा, गिरिडीह और हजारीबाग जिले के प्रवासी मजदूरों के लिए इसका चयन किया गया है। झारखंड हाई कोर्ट दो सप्ताह के लिए बंद। संक्रमण को देखते हुए झारखंड हाई कोर्ट को दो सप्ताह के लिए बंद कर दिया गया है। हाई कोर्ट 27 जुलाई से 6 अगस्त तक बंद रहेगा। इसको लेकर हाई कोर्ट के रजिस्ट्रार जनरल ने रविवार को नोटिफिकेशन जारी किया है। आपको बता दें कि अब तक हाई कोर्ट में 16 कर्मी संक्रमित हुए हैं। इसको लेकर एडवोकेट एसोसिएशन मुख्य न्यायाधीश को पत्र लिखा था। इसके बाद यह निर्णय लिया गया है। झारखंड में कम्युनिटी ट्रांसमिशन का लक्षण लगातार मामले बढ़ रहे हैं। ऐसे में अब कम्युनिटी ट्रांसमिशन के लक्षण नजर आ रहे हैं। ऐसे में लोगों को अधिक सावधानी और जागरूक रहने की जरूरत है। पहले लोगों को पता चलता था कि किसमें संक्रमण है और किसमें नहीं है, पर अब ये पता कर पाना मुश्किल है। ऐसे में बचने का सिर्फ एक ही उपाय है, घरों से काम निकालें और लोगों से कम संपर्क रखें। झारखंड के इक्कीस सौ पवित्र स्थलों की मिट्टी व जल अयोध्या के लिए। झारखंड के इक्कीस सौ पवित्र स्थलों की मिट्टी व जल लेकर विश्व हिंदू परिषद के सदस्य अयोध्या रवाना हुए। रांची के प्रांत कार्यालय से विहित सदस्य कलश में पवित्र स्थलों की मिट्टी और नदियों के जल एकत्र कर अयोध्या गए। संक्रमण के मामले पर किसी प्रकार के फैसले के लिए हाई कमेटी की नज़र है, रामेश्वर उरांव। झारखंड कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष और मंत्री रामेश्वर उरांव ने कहा कि संक्रमण के मामले पर किसी प्रकार के फैसले के लिए हाई पावर कमेटी की नज़र है। इस संबंध में मुख्यमंत्री सोरेन ही कोई निर्णय लेंगे। उन्होंने कहा कि जीवन के साथ जीविका भी महत्वपूर्ण है। इन सभी तथ्यों को ध्यान में रखकर ही सरकार निर्णय लेगी।
लातेहार जेल आईजी ने माना जेल की सुरक्षा में हुई है चूक। लातेहार में जेल से दो कैदियों के भागने की घटना के बाद जेल आईजी ने रविवार को मंडल कारा का निरीक्षण किया। इस दौरान जेल आईजी ने जेल की सुरक्षा की पूरी जायजा ली। बाद में मीडिया से बात करते हुए जेल आईजी ने कहा कि पूरी घटना में सुरक्षा व्यवस्था में भारी लापरवाही उजागर हुई है। उन्होंने कहा कि दिन में दो कैदी ऊंची दीवार पर चढ़कर फरार हो गए, लेकिन सुरक्षा में तैनात लोगों को इसकी भनक तक नहीं लगी। झारखंड में संक्रमण जांच में तेजी लाई गई, मुख्यमंत्री। मुख्यमंत्री hemant Soren ने कहा कि राज्य सरकार द्वारा संक्रमण जांच में तेजी लाई गई है। यही वजह है कि राज्य में संक्रमित मरीजों की संख्या में वृद्धि हो रही है। वर्तमान में प्रतिदिन पूरे राज्य में आठ से नौ हजार जांच किए जा रहे हैं। जैसे जैसे जांच में वृद्धि होगी, निश्चित रूप से संक्रमित मरीजों की संख्या में बढ़ोतरी होगी। dumka उपायुक्त की अपील, अनावश्यक घरों से बाहर नहीं निकले। dumka उपायुक्त राजेश्वरी बी ने कहा कि संक्रमण काफी तेजी से जिले में बढ़ रहा है। संक्रमण को रोकने के लिए जो भी नियम है उनका पालन करना आवश्यक है। उन्होंने लोगों से अपील किया है कि अनावश्यक घर से बाहर नहीं निकले, जरूरी काम से जब भी अपने घर से बाहर निकले उस दौरान मास्क एवं सामाजिक दूरी का पालन अवश्य करें। palamu में सुबह नौ से शाम छह तक खुलेंगे बाजार, रविवार को बंद। संक्रमण पर ब्रेक लगे, इसके लिए व्यावसायिक संगठन के लोगों ने सक्रियता के साथ पहल की है। इसके तहत Palamu chamber of commerce and industries, Palamu जिला व्यवसायी संघ व डाल्टनगंज चैम्बर ऑफ कॉमर्स ने संयुक्त रूप से यह निर्णय लिया है कि रविवार को बाजार पूर्णतः बंद रहेंगे, जबकि सप्ताह के छः दिन बाजार सुबह नौ बजे खुलेगा और शाम छः बजे तक चलेगा।
धन्यवाद।
आज के लिए बस इतना ही। कल से आपको 25 खबर पूरी तरह से मिलेंगे, तो वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के व्हाट्सएप, फेसबुक, ट्विटर, इंस्टाग्राम पर शेयर करें। साथ ही साथ आपके मन में जो भी सवाल हो आप हमसे कमेंट में अवश्य पूछें।